Hello everyone, welcome to Study Rapid. Study Rapid के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर जो रिलेटेड है, जो फेमस पर्सनैलिटीज हैं जिन्होंने इंडिया में सबसे पहली बार कोई काम ऐसा किया किसी पार्टिकुलर फील्ड में, उससे पहले उस काम को किसी व्यक्ति या पुरुष ने नहीं किया था, तो उसके बारे में आज मैं इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। यानी जो पुरुष हैं उनके बारे में डिस्कस करूंगा कि इंडिया में ऐसे कौन से पहले पुरुष हैं जिन्होंने उस फील्ड में, पार्टिकुलर फील्ड में अपना नाम रजिस्टर कराया इंडिया के हिस्ट्री में। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन जो हमारा है वो है the first British governor general of India, यानी इंडिया का पहला ब्रिटिश गवर्नर कौन था? वो थे Lord William Bentinck. Most important question है और कई बार ये एग्जाम में आ चुका है और ज़्यादातर बुक्स में आपको ये आसानी से मिल जाएगा। पहला क्वेश्चन जो है। नेक्स्ट क्वेश्चन अगला जो है, the first president of Indian Republic, यानी स्वतंत्र भारत देश का पहला प्रधानमंत्री कौन था, यानी वो कौन से ऐसे पुरुष थे जो कि सबसे पहले प्रेसिडेंट यानी राष्ट्रपति कौन थे जो कि इंडिया के, स्वतंत्र इंडिया के पहले राष्ट्रपति, वो हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अगला जो क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, the first and the last Indian governor general of free India, यानी स्वतंत्र इंडिया के जो पहले और लास्ट जनरल गवर्नर थे वो कौन थे? वो थे सी राजागोपालाचारी। अगला जो क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, the first man who have climbed Mount Everest twice, यानी वो कौन सा व्यक्ति है जिन्होंने माउंट एवरेस्ट को दो बार लॉन्च किया, दो बार उन्होंने क्लाइंब किया, चढ़े हैं दो बार, उनका नाम है नवांग गोम्बू। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में आ चुका है कि ट्वाइस यानी फर्स्ट टाइम का नहीं पूछ रहा है इस क्वेश्चन में, ट्वाइस यानी दो बार जिन्होंने लॉन्च क्लाइंब किया है माउंट एवरेस्ट को, उनका नाम है नवांग गोम्बू। नेक्स्ट क्वेश्चन अगला जो है, the first Indian who win the Nobel Prize, वो कौन सा ऐसा व्यक्ति है जिन्होंने इंडिया में पहली बार नोबेल प्राइज जीता था, फर्स्ट इन इंडिया में, वो थे रविन्द्रनाथ टैगोर। अगला जो क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, the first Indian to get the Nobel Prize in physics, यानी नोबेल प्राइज जो दिया जाता है फिजिक्स में, केमिस्ट्री में, साहित्य में दिया जाता है या लिटरेचर में दिया जाता है एंड साइंस में दिया जाता है, साइंस के सभी पार्ट्स में दिया जाता है। तो इन कई सारी कैटेगरी में, 7 कैटेगरी में अप्रॉक्सीमेटली दिया जाता है। तो आप इस वीडियो को डिटेल में देखने के लिए एक वीडियो मैंने बनाया है कि 2017 में जितने भी इंपॉर्टेंट पर्सन हैं जिनको नोबेल प्राइज़ दिया गया है, तो आप उस वीडियो को एक बार देख लीजिए। अगला जो क्वेश्चन है जो मैंने आपको बताया था, first Indian to get the Nobel Prize in physics, physics में कौन से ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने पहली बार नोबेल प्राइज जीता था, वो फिजिक्स सब्जेक्ट में, वो थे CV Raman.
अगला जो क्वेश्चन है वो 7th number का जो क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, the first Indian to cross the English Channel, वो कौन से व्यक्ति जिन्होंने इंग्लिश चैनल को क्रॉस किया था? वो थे मिहिर सेन। अगला जो क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट ये भी है, the first chief justice of Supreme Court, Supreme Court के फर्स्ट जस्टिस कौन थे? वो थे justice Hiralal J Kania. Most important question ये भी है। अगला जो क्वेश्चन है वो है the first Muslim president of India, यानी मुस्लिम प्रेसिडेंट कौन थे पहले राष्ट्रपति हमारे देश के? वो थे डॉक्टर जाकिर हुसैन। अगला जो क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, the first person to receive the Magsaysay award. Important question ये भी है, वो कौन से व्यक्ति थे जिन्होंने मैगसेसे अवार्ड रिसीव किया था फर्स्ट टाइम इंडिया में? वो थे आचार्य विनोबा भावे। अगला जो क्वेश्चन है, the first Indian to receive the Bharat Ratna award, वो कौन से व्यक्ति थे जिन्होंने पहली बार इंडिया में भारत रत्न जो दिया जाता है, सर्वोच्च जो सम्मान है भारत का, वो दिया गया था, पहली बार दिया गया था डॉक्टर राधा कृष्णन को। अगला जो क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वो आप सारे जानते ही हैं, the first prime minister of free India, यानी स्वतंत्र भारत के पहले प्रधानमंत्री कौन थे? वो थे Pandit Jawaharlal Nehru. Most important question ये भी है। अगला जो क्वेश्चन है, the first chief of army staff, यानी आर्मी के स्टाफ के पहले चीफ कौन थे? उनका नाम है general Maharaj Rajendra Singh ji. Most important question ये भी है। अगला जो क्वेश्चन है 14 नंबर का, वह the first British viceroy of India, victory of India, यानी British viceroy of India, sorry जो एक कंप्लीट क्वेश्चन है वो the first British viceroy of India जो थे वो लॉर्ड कैनिन थे। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। The first president of Indian National Congress, या इंडियन नेशनल कांग्रेस के जो पहले प्रेसिडेंट थे वो कौन थे? WC Banerjee. Most important question ये भी है। 16 नंबर का जो क्वेश्चन हमारा है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, the first person to resign from the central cabinet, important question है ये ना, इनका नाम है श्यामा प्रसाद मुखर्जी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी। The first vice president of India, India के जो उपराष्ट्रपति थे, पहले उपराष्ट्रपति वो कौन थे? राष्ट्रपति मैंने आपको बता दिया डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी थे, लेकिन उपराष्ट्रपति फर्स्ट जो थे पुरुष में यानी मेल में, उनका नाम है राधा कृष्णन। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। The first person to receive the Paramvir Chakra, यानी परमवीर चक्र जो रिसीव किया था यानी जिनको दिया गया था उनका नाम क्या है? वो पहले ऐसे व्यक्ति थे इंडिया में, उनका नाम है मेजर सोमनाथ शर्मा, जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मेजर सोमनाथ शर्मा। अगला जो क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, the first prize to receive the Nobel prize in economics. Economics में वो कौन से ऐसे व्यक्ति थे इंडिया के जिन्होंने पहली बार यानी फर्स्ट टाइम उनको इकोनॉमिक्स में जो नोबेल प्राइज़ दिया गया था। इससे पहले मैंने आपको बता दिया कि नोबेल प्राइज़ जो फिजिक्स में दिया गया था वो CV Raman जी को दिया गया था। एंड नेक्स्ट जो दिया गया था Indian win to Nobel prize, यानी पहली बार नोबेल प्राइज़ जो इंडिया में जीते थे वो थे रविन्द्रनाथ टैगोर जी जीते थे। अगला जो क्वेश्चन हमारा है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, the first person to receive the Nobel prize in economics, आपको मैंने बता दिया है क्वेश्चन, अमर्त्य सेन। एंड अगला जो क्वेश्चन है हमारा 20 नंबर का जो क्वेश्चन है, the first speaker of Lok Sabha, यानी लोकसभा के पहले ऐसे कौन से व्यक्ति थे जो स्पीकर थे, उनका नाम है Ganesh Vasudev Mavalankar. Most important question ये भी है। अगला जो क्वेश्चन है 21st question, यानी 21वें नंबर का जो क्वेश्चन है, the first person to receive the Stalin prize. Stalin prize important question है, ये भी है Saifuddin Kitchlew. Most important question ये भी है। अगला जो क्वेश्चन जो हमारा है 22 नंबर का, the first Indian to receive the Bharat Ratna award. इससे पहले मैंने आपको बता दिया क्वेश्चन, दोबारा रिपीटेड है, कोई बात नहीं, आप इससे याद कर लीजिएगा। पहली बार जो ये रिसीव किए थे उनका नाम है राधा कृष्णन। अगला जो क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, the first Chinese traveller to visit India, यानी इंडिया और पाकिस्तान, चाइना, इस तरह से जो बॉर्डर्स है इनको क्रॉस करते हुए या पहली बार ऐसा कौन सा चाइनीज व्यक्ति था जो कि इंडिया में आया था एज ए ट्रेवलर, यानी एक घूमने टूरिस्ट थे, उन्होंने विजिट किया था इंडिया में पहली बार, उनका नाम है फाहिन। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आ चुका है और सभी जो जीके के जो बुक्स हैं, जितनी भी बुक्स हैं उनमें आपको ये मिल जाएगा आसानी से। क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, और इसके आने की जो पॉसिबिलिटी वो ज़्यादा है क्योंकि static gk का पार्ट है। static gk में जितने भी ओल्ड से ओल्ड, जितने पुराने से पुराने जीके बनते हैं वो कभी भी कुछ भी पूछा जा सकता है एग्जाम में। से कोई कंफर्म नहीं होता कि यहाँ से नहीं आएगा या इस कैटेगरी से नहीं आएगा, क्योंकि current affairs तो है नहीं। static gk बहुत होता पूरा ब्रह्मांड है, डेली हजारों जीके बन रहे हैं। आज के जीके जो बन रहे हैं आने वाले समय के लिए वो static gk बन जाते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप इसे याद रखिए। अगला जो क्वेश्चन है 24th number का, the first education minister, यानी पहले शिक्षा मंत्री इंडिया के कौन थे, उनका नाम क्या है, उनका नाम है अब्दुल कलाम आज़ाद। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 25th number का जो क्वेश्चन है वो है the first Indian commander in chief of India, ये इंडियन कमांडर चीफ जो थे पहले, वो उनका नाम क्या है, उनका नाम है general Cariappa. General Cariappa most important question है ये। अगला जो क्वेश्चन है 26th number का क्वेश्चन है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बहुत ज़्यादा है क्योंकि the first जज of international court of justice, ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये एग्जाम में आ चुका है ये क्वेश्चन और मैंने वहीं से इसको कलेक्ट किया इस क्वेश्चन को। The first जज of international court of justice, उनका नाम है डॉक्टर नागेंद्र सिंह।
अगला जो क्वेश्चन हमारा है 27th number का, the first foreigner to receive the Bharat Ratna, यानी भारत रत्न जैसे है वो तो इंडिया के जो रेजिडेंट्स हैं, ये जो निवासी हैं इंडिया के, उनको तो दिया ही जाता है ये भारत रत्न। लेकिन कभी कभी जो कुछ लोग अपनी नागरिकता चेंज करा के यहाँ रहते हैं, इंडिया में रहते हैं, या कुछ ऐसा काम करते हैं इंडिया के फेवर में, इसलिए गवर्नमेंट देख के हो सकता है उनको देती है। तो ये पहले ऐसे व्यक्ति जो कि फॉरेनर थे, जो कि इंडिया के नहीं थे, उनको ये अवार्ड दिया गया था भारत रत्न, तो खान अब्दुल गफ्फार खान। अगला जो क्वेश्चन है हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, वो है the first Indian man in space, यानी वो कौन से ऐसे व्यक्ति हैं जो कि स्पेस में गए थे, उनका नाम है राकेश शर्मा। क्योंकि ये क्वेश्चन आपने कई बार एग्जाम में देखा भी होगा, और जो जीके की कितनी भी छोटी सी किताब लो या बड़ी किताब लो, कोई भी लो, जो प्रथम पुरुष इन इंडिया में आता है, जो first man in India के सेक्शन में आता है, उसमें ये क्वेश्चन आपको जरूर मिल जाएगा। राकेश शर्मा थे जो कि पहले ऐसे इंडियन थे जिन्होंने स्पेस पे गए हुए थे, यानी first Indian man in space. अगला जो क्वेश्चन हमारा है, the first field marshal of India, India के पहले फील्ड मार्शल कौन थे, उनका नाम है SHF Manekshaw, ये है इनका पूरा नाम मानेकशॉ। अगला जो क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, the first Indian naval chief, naval chief के जो पहले ऐसे व्यक्ति थे उनका नाम क्या है, वो है वाइस एडमिरल RD Katari. ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ये क्वेश्चन आते हैं और इन क्वेश्चंस के आने की जो पॉसिबिलिटी है ज़्यादा है, और कई बार एग्जाम में आ चुके हैं कि फर्स्ट पूछ लिया जाता है कि पहले जनरल गवर्नर कौन थे, या फर्स्ट चीफ आर्मी स्टाफ कौन थे, या ब्रिटिश वायसराय कौन थे पहले, कुछ भी पूछा जा सकता है, या फर्स्ट पहली बार इकोनॉमिक्स में किसको अवार्ड दिया गया था, प्राइज, नोबेल प्राइज किसको दिया गया था, इस तरह से कई तरह से क्वेश्चन बन सकते हैं। तो आप इस वीडियो को बार बार देखिए तो आपको याद हो जाएगा। बाकी और सारी बुक्स हैं, कई सारी बुक कहीं से भी आप पढ़ सकते हैं, बट इस वीडियो से आप कहीं भी जाके कभी भी आप पढ़ सकते हैं, इसके लिए कोई आपको बुक कैरी करने की कोई ज़रूरत नहीं होगी। I hope आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा। आप इस वीडियो को ज़्यादा शेयर करिए, साथ ही साथ मेरे चैनल सब्सक्राइब कीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो जो भी मैं अपलोड करता हूँ अपने चैनल पे आपके मोबाइल पर ऑन सेम टाइम नोटिफिकेशन आ जाए और आप उस वीडियो को आसानी से देख सकें और साथ ही साथ अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कर सकें। Thank you for watching.